हेलो दोस्तों, सिया और राम की शादी हो गई है और यहाँ पर सभी खाना खाने के लिए बैठे हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। खाना खाना खाना।
अरे जल्दी खाना लाओ, सबको भूख लगी है। अरे हाँ भाई, खाना शुरू करो।
और यहाँ पर सभी खाने का इंतजार कर रहे हैं और फिर तभी यहाँ पर एक चोर आ जाता है।
अरे अरे ये क्या, ये तो शादी का घर है, मुझे तो पता ही नहीं था कि यहाँ पर शादी हो रही है। अरे ये क्या, तो बहुत ही बड़ी शादी है। चलो आज तो यहाँ से लंबा हाथ मारने को मिलेगा। <laughs> शादी का घर मतलब ढेर सारा खजाना। चलो अच्छा है कि मैं यहीं से गुजर रहा था। चलो अब मैं अपना काम शुरू करता हूँ, देखूँ तो। अरे अरे भाई उस लड़की को तो देखो, शायद वो दुल्हन है, कितनी सुंदर है, ये तो मेरे सपनों में आया करती थी। अरे हाँ, ये तो मेरे सपनों की राजकुमारी है, आज इसकी शादी है। नहीं नहीं, इसकी शादी मेरे से ही होगी सिर्फ। अरे लेकिन देखो तो यहाँ पर ढेर सारे लोग हैं, आखिर मैं अपने सपनों की राजकुमारी को कैसे लेकर जाऊं? अरे हाँ, लगता है इनके खाने में बेहोशी की दवा मिलानी ही पड़ेगी। <laughs> हाँ, ये आइडिया तो मेरा हमेशा काम करता है। चलो चलो यही करना पड़ेगा। अरे हाँ, इस सब्जी में, अरे वाह कितना अच्छा खाना है। चलो चलो इसमें मिला देता हूँ और थोड़ा सा इसमें भी। हो, अरे वाह, मेरा काम तो हो गया, अब तो मज़ा ही आ जाएगा। मेरे सपनों की राजकुमारी आखिर मुझे मिल ही गई। अरे क्या लगता है कोई आ रहा है, चलो मैं जल्दी से भागता हूँ यहाँ से। चलो चलो जाता हूँ।
यहाँ सोनम के पापा खाना लेकर जा रहे हैं।
चलो चलो जाता हूँ जल्दी से। अरे वाह, ये मोटा तो खाना लेकर जा रहा है, अब तो सब एक एक करके बेहोश हो जाएंगे। चलो चलो कृष्णा खाओ भी, अब बैठे क्यों हो? अरे लेकिन डेजर्ट कहाँ पर है? डेजर्ट, कहीं तुम डेजर्ट बनवाना भूल तो नहीं गए हो? कहाँ पर है मीठे में?
अरे ये श्याम के पापा भी ना कितना टांग खींच रहे हैं भाई साहब का। <laughs>
अरे ये कृष्णा का बच्चा भी ना अभी से डेजर्ट चाहिए। अरे भाई चलो चलो जल्दी से जलेबी भी ले आओ, जलेबी ले आओ भाई, जलेबी दे दो इनको। ये लो कृष्णा, तुम्हारा डेजर्ट तुम्हारा ही फेवरेट है जलेबी, अच्छे से खाना ठीक है ना?
अरे वाह, ये तो जलेबी है। <laughs> अरे वाह, हाँ सच में मुझे जलेबी बहुत ही पसंद है।
और ये लो कृष्णा, तुम भी खाओ मजे से, ठीक है ना? आप सब खाना शुरू करो, मैं अभी आता हूँ बाकी सामान लेकर। अरे हाँ, ये तो एकदम गर्मा गर्म खाना है, चलो चलो खाना शुरू करता हूँ। अम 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 अम,
जलेबी जलेबी।
अरे ये क्या, मेरे पेट में तो गुड़गुड़ हो रहा है। अरे नहीं, मुझे बाथरूम जाना है। अरे दीदी सुनिए सुनिए। अरे क्या हुआ राम, कहीं तुम्हें बाथरूम तो नहीं जाना है? कहीं तुमने अपना पेट तो नहीं खराब कर लिया है? <laughs> क्या तुम भी ना।
अरे क्या राम को बाथरूम जाना है? ठीक है चले जाओ राम, जल्दी से आना, ठीक है ना? लेकिन
अरे वाह, देखो तो सब खाना खाने लगे, अब तो मेरा पैतरा एकदम अच्छे से काम आ जाएगा। <laughs> अभी सब बेहोश हो जाएंगे।
यहाँ पर सभी बच्चों को भी खाना परोस दिया गया है। अरे वाह, और यहाँ पर सभी बड़े लोग भी बैठकर खाना खा रहे हैं।
अरे हाँ, खाना तो बहुत ही स्वादिष्ट है।
अरे हाँ, तुम सही कह रहे हो, एकदम टेस्टी है। अच्छा रुको राम, मैं अभी सोनम को बुला देती हूँ, तुम्हें बाथरूम में लेकर चली जाएगी। सोनम चलो खाना शुरू करती हूँ। अरे ये क्या, आप मुझे मम्मी क्यों बुला रही है? क्या हुआ मम्मी, आप मुझे बुला रही थी? जल्दी बताइए मम्मी, मुझे भूख लगी है, मैंने अभी कुछ भी नहीं खाया है। अरे हाँ हाँ सोनम, मुझे माफ कर दो, क्या है ना राम को बाथरूम जाना है तो तुम उसे जरा लेकर चली जाओ, उसे पता नहीं कहाँ पर बाथरूम है। अरे क्या ये राम भैया, ये तो हमेशा आता है, फिर भी इसे कुछ नहीं पता है, है? ठीक है जाती हूँ, चलो राम।
अरे अरे हाँ हाँ सोनम, मुझे माफ कर देना।
क्या तुम भी ना, मुझे इतना जोर से भूख लगा था।
अरे कोई बात नहीं, बाद में खा लेना, चलो चलो चलते हैं।
चलो अच्छा है कि सोनम आ गई, अब मैं पेट भरकर खाती हूँ। हम्म, अरे वाह, अरे हाँ खाना तो बहुत ही टेस्टी है, तुम भी खाओ, जल्दी खाओ भाई सिया।
अरे हाँ ये तो बहुत ही टेस्टी है। अरे अरे लेकिन ये मुझे चक्कर जैसे क्यों आ रहा है? अरे ओह ओह।
यहाँ श्याम के पापा चक्कर खाकर गिर जाते हैं। अरे अरे श्याम के पापा क्या हो गया? आह आह मेरे सर। और यहाँ पर राधा भी बेहोश हो जाती है। एक एक कर कर सभी यहाँ पर बेहोश होने लगते हैं। अरे अरे ये क्या, ये सब क्या हो रहा है? अरे दीदी क्या हो गया आपको? श्याम क्या हो गया? अरे नहीं, ये सब क्या हो रहा है? आह मेरा सर। और यहाँ पर सभी बेहोश होने लगते हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर सब बेहोश कैसे हो गए? अरे नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। बच्चे भी और सब लोग बेहोश हो गए हैं।
जरूर किसी ने खाने में कुछ ना कुछ मिलाया है तभी ऐसा हो रहा है। अरे मैं क्या करूं, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चिंकी क्या हुआ तुम्हें? दीदी, अरे नहीं जीजू क्या हुआ आपको? उठिए जल्दी से उठिए,
उठ जाइए जीजू, उठ जाइए जल्दी से, मुझे डर लग रहा है। अरे नहीं, मैं क्या करूं अब?
अरे अरे ये क्या, यहाँ पर सब बेहोश कैसे हो गए? कहीं मैंने गलती से खाने में ऐसा वैसा तो नहीं मिला दिया? अरे नहीं, तब तो बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, मुझे तो पुलिस में भेज देंगे। चलो चलो मैं जल्दी से जाता हूँ।
और फिर यहाँ पर शेफ जल्दी जल्दी भागने लगता है।
चलो चलो जाता हूँ।
अरे अरे नहीं, मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ जाऊँ और ये राम कहाँ पर रह गया? अरे नहीं। और फिर तभी वहाँ चोर आने लगता है।
अरे वाह, मेरा काम तो बन गया। हाँ।
अरे तुम कौन हो, कौन हो, जाओ यहाँ से, तुम मेरे पास क्यों आ रहे हो?
अरे मेरे सपनों की रानी, कब आओगी तुम? चलो चलो अभी टाइम है, चलो मेरे साथ, मैं तुमसे शादी करूंगा, तुम मेरी ही दुल्हन बनोगी, ठीक है ना?
नहीं नहीं, मेरी शादी हो चुकी है, मुझे जाने दो। अरे नहीं।
अरे ऐसे कैसे जाने दो, चलो मेरे साथ। ये सब आखिर मैंने क्यों किया है, तुम्हें साथ ही ले जाने के लिए।
छोड़ो मुझे, छोड़ो छोड़ो।
अरे ऐसे कैसे छोड़ू, चलो चलो जल्दी से मेरे साथ।
अरे नहीं राम, बचाओ मुझे राम, छोड़ दो लुच्चे चोर कहीं के, छोड़ो मुझे।
अरे ऐसे कैसे छोड़ दूं, अब तो मेरे साथ रहोगी।
नहीं नहीं, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, राम बचाओ मुझे। और फिर यहाँ पर घोड़नी भी सिया को बचाने लगती है।
अरे ये क्या, हटो मेरे रास्ते से, हटो।
अरे मत हटना, मुझे बचाओ कोई।
अरे मुझे आज कोई भी नहीं रोक सकता है, समझी? तुम तो एक घोड़ी हो। चलो चलो मैं जल्दी से भागता हूँ यहाँ से।
और फिर चोर सिया को लेकर चला जाता है।
अरे अरे ये क्या, यहाँ पर सब बेहोश कैसे हो गए? अरे श्याम क्या हुआ तुम्हें? अरे जीजू, अरे नहीं, और सिया कहाँ पर है? लगता है किसी ने कुछ गड़बड़ किया है यहाँ पर। आखिर ये सब कौन कर सकता है? मैं कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
अरे हाँ सब बेहोश हो गए हैं कैसे?
अरे अरे सोनम ये क्या, ये तो चोर है, जल्दी चलो चलो जल्दी।
अरे हाँ तो मासी को ले जा रहे, चलिए जल्दी चलिए।
सोनम तुम कस के पकड़े ना, ठीक है ना? चलो मेरी प्यारी घोड़नी जल्दी चलो, उस चोर का पीछा करो।
यहाँ सोनम और राम चोर का पीछा करने लगते हैं।
जल्दी करो घोड़नी, जल्दी चलो, इसको पकड़ना पड़ेगा वरना वो मेरी सिया को लेकर चला जाएगा।
और फिर तभी सभी को होश आने लगता है।
अरे ये क्या हुआ है मुझे? अरे अरे ये क्या हुआ, मैं लेटा क्यों हूँ?
अरे मैं बेहोश कैसे हो गई? आ मेरा सर, ये सब आखिर क्या हो रहा है? मैं ऐसे जमीन पे क्यों पड़ी हूँ? चलो उठती हूँ जल्दी से। हाँ मेरा सर, ये सब क्या हो रहा है? और फिर यहाँ पर सभी को एक एक करके होश आने लगता है।
अरे ये क्या हो रहा है?
अरे मेरा सर इतना भारी क्यों लग रहा है? कहीं किसी ने खाने में कुछ मिला तो नहीं दिया?
अरे अरे कृष्णा सुनो भाई, जल्दी सुनो, मुझे भी राम का फोन आया था।
अरे क्या हो गया सोनम के पापा?
अरे वो मुझे राम का फोन आया था, सिया को चोर लेकर गया है। क्या कहा चोर, कैसे आखिर? अरे मुझे भी नहीं पता, और शायद उसी ने बेहोशी का दवा मिलाया था खाने में। वो चोर मेरे हाथ आ जाए ना तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। आखिर वो कैसे सिया को उठाकर लेके गया? अरे चलो चलो हम भी चलते हैं, जल्दी चलो।
और यहाँ पर चोर सिया के साथ शादी करने के फिराक में लगा हुआ है।
अरे तुम कहीं पर भी नहीं जा सकती हो, अब तुम्हारी शादी मेरे साथ होगी। अरे सिया तुमने कहीं पर देखा क्या?
अरे नहीं, मुझे कहीं पर नहीं दिखाई दे रही है मासी।
चलो चलो आगे चलते हैं, मैंने चोर को इसी तरफ आते हुए देखा था। चलो चलो जल्दी चलते हैं, यहीं पर होगी सिया।
मासी मासी आप कहाँ पर हैं?
वो देखो सोनम, वो रही सिया और चोर, जल्दी चलो जल्दी चलो। आखिर इस चोर ने मेरे सिया को हाथ कैसे लगाया? आज मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। रुक जा चोर, मैं तुझे अभी बताता हूँ, देख लेना आज इस चोर को मैं जान से मार डालूंगा। रुक जा यहाँ पर। अरे अरे ये क्या, ये कहाँ से आ गया? अरे नहीं
मासी चिंता मत कीजिए, हम आ गए हैं।
अरे मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये मेरी दुल्हन है, इससे मैं शादी करूंगा, ठीक है ना? चले जाओ यहाँ से वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मुझे कुंफू आता है। अच्छा तू मुझे नहीं छोड़ेगा, मैं तुझे अभी बताता हूँ। अरे अरे ये क्या, मेरी सिया को हाथ लगाया और मेरी सिया से शादी करना चाहता है? रुक जा, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। ये ले ये ले और ले और ले, मेरी सिया को आखिर तूने उठाया कैसे? ये ले ये ले, चोर कहीं का। हाँ, आज के बाद तू कभी ऐसा नहीं कर पाएगा किसी के साथ भी। बड़ा आया। ओह, अरे मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। ऐसे कैसे माफ कर दो? ये ले ये ले ये ले ये ले, किसी लड़की को तूने हाथ लगाने की कोशिश कैसे की?
अरे राम बस भी कर दो वरना बेचारे की जान निकल जाएगी, रहने दो।
अरे सिया तुम चिंता मत करो, मैं अभी आकर तुम्हारी पट्टी खोलता हूँ। पहले इस चोर को सबक तो सिखा दूँ, आखिर उसने ऐसा कैसे किया। अरे लगता है आज मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा, लगता है मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। हटो यहाँ से, मुझे जाने दो, हटो। चलो चलो जल्दी करता हूँ, यहाँ से भागता हूँ। अरे नहीं कहीं मेरे पीछे ना आ जाए, चलो चलो जल्दी भागता हूँ। अरे चोर कहीं का, रुक मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, रुक जा मैं तुझे अभी बताता हूँ।
अरे लेने दीजिए राम।
ये चोर मुझसे आज तो बच गया, लेकिन आगे से मेरे सामने आ जाए तो मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। तुम ठीक तो हो ना सिया?
अरे हाँ मैं ठीक हूँ। आ, आ मेरा सर, मुझे चक्कर आ रहा है।
अरे क्या हुआ सिया, तुम्हें क्या हुआ? रुको रुको मैं तुम्हें पकड़ता हूँ।
आ।
अरे सोनम देखो, लगता है सिया बहुत ही ज्यादा डर गई है, इसीलिए कैसे चक्कर खाकर गिर गई। अच्छा चलो अब इसे हम घर पर लेकर चलते हैं, इसे आराम की जरूरत है। चलो चलो चलते हैं जल्दी से। अरे सोनम के पापा ये लोग तो अभी तक नहीं आए। चलो एक काम करते हैं, हम भी चलते हैं, उस चोर को नहीं छोड़ेंगे आज। अरे हाँ तुम सही कह रहे हो।
और फिर तभी राम और सोनम सिया को लेकर आ जाते हैं। चलिए चलिए जल्दी चलिए, देखिए सिया मासी बेहोश हो गई हैं।
अरे हाँ चलो चलते हैं।
अरे ये क्या, ये क्या हो गया सिया को?
चलो आखिरकार ये लोग आ गए।
अरे ये क्या, ये सब क्या हो रहा है? अरे राम सिया ठीक तो है ना, उसे कुछ हुआ तो नहीं?
दीदी पहले सिया को आराम कर लेना चाहिए, उसके बाद विदाई होगी।
दोस्तों आगे विदाई की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Thank you.